Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों, जो सुबह के वीडियो में मैंने आपके होमवर्क के लिए जो क्वेश्चन दिया था वो उसका मैं सॉल्यूशन लेकर के आ गया हूं, क्योंकि मैं आपके लिए करा सकता था, तब भी करा सकता था ये क्वेश्चन, लेकिन मैंने होमवर्क के लिए दिया, ठीक है। लेकिन अभी तक कुछ बच्चों ने ही आंसर दिया है, मैक्सिमम आंसर नहीं मिला, इसलिए मैंने सोचा इसको कराऊंगा जरूर, ठीक है। चलिए, एक विद्यार्थी ने किसी संख्या को पांच बटे तीन से गुना करने के स्थान पर इसे तीन बटे पांच से गुना कर दिया, परिकलन में त्रुटि प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए, पांच बट्टे तीन को ही पलट के तीन बट्टे पांच कर दिया गया है, ठीक है। अगर मैं पांच का मल्टीप्लाई तीन से करूंगा तो कितना हो जाएगा, पांच त्रिक का पंद्रह, ठीक है, इंटू कितना, पांच बट्टे तीन, पांच बट्टे तीन ही तो है, तो क्या आ जाएगा, देखिए तीन पंजे पंद्रह, पांच पच्चे पच्चीस आ जाएगा। अब इसको देखो, तीन पंजे पंद्रह है, ये संख्या पलट के तीन बट्टे पांच हो गई है, पांच त्रिक का पंद्रह, तीन त्रिक का नौ। तो देखिए इससे अगर हम गुना करते तो कितना आता पच्चीस, लेकिन हमने तीन बट्टे पांच से गुना कर दिया तो नौ आया। तो कितने की कमी हुई है, कितने की त्रुटि हुई है, पच्चीस से नौ हो गया, सोलह की त्रुटि हो रही है। हो रही है कि नहीं हो रही, कितने की त्रुटि हो रही है, सोलह की। लेकिन ये त्रुटि हमें प्रतिशत में बतानी है। सोलह की त्रुटि हो रही है, कितने पर हो रही है, पच्चीस पर, ठीक है। प्रतिशत में बतानी है तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, पच्चीस चौके सौ, सोलह चौके चौसठ, यानी कि चौसठ परसेंट की त्रुटि हो रही है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। बहुत बच्चों ने इसका आंसर नहीं दिया था, इसलिए मैंने सोचा चलिए करा देता हूं। लेकिन अब तो लाइक कर दीजिए, मैंने अब वीडियो आपके लिए लेकर के आता हूं, आप जैसा कहते हो वैसा ही क्वेश्चन कराता हूं, लेकिन मेरे लिए बस एक लाइक कर दिया करो। अब देखते हैं प्रश्न। अब देखेंगे हम प्रश्न। आज के वीडियो में reasoning के प्रश्न करेंगे। तो पहला प्रश्न है, दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी। ये सीरीज एक श्रृंखला है हमारे पास, यहां पे संख्या क्या आएगी वो बताना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखेंगे तो सोलह है, सोलह से कितना हो गया आपका इकसठ, ठीक है, इकसठ हो गया। अब ये पच्चीस है, बावन हो गया, छत्तीस है, तिरसठ हो गया। अब जब संख्याओं को आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई हो क्या रहा है। आपके पास ये सोलह था ना, सोलह को पलट के लिखा, रिवर्स करके लिखा, पलट के लिखा। ऐसे ही पच्चीस को भी पलट के लिखा, छत्तीस को भी पलट के लिखा, तो उनचास को भी पलट के लिख देंगे। तो पलट के लिखेंगे तो नौ पहले आ जाएगा, चार बाद में, यानी कि चौरानवे हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है, चौरानवे जो कि हमारे बी ऑप्शन में है। तो ऐसा कोई मुश्किल या कठिन सवाल नहीं था जो कि आपसे नहीं होगा, लेकिन फिर भी बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो नहीं कर पाते हैं। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात करें। गलत संख्या पता करनी है। आठ, सोलह, चौबीस, चालीस, बासठ, एक सौ चार, एक सौ अड़सठ में गलत संख्या। देखिए अगर मैं यहां पे देखूं कि आठ में आठ जोड़ूंगा सोलह, सोलह में आठ जोड़ूंगा चौबीस, लेकिन अब आठ नहीं जोड़ा जा रहा, अब सोलह जोड़ा जा रहा है। चलिए मैं यहां सोलह जोड़ भी लेता हूं, तो यहां भी सोलह जोड़ा जाना चाहिए क्योंकि दो जगह आठ आठ हो जाएगा तो फिर सोलह सोलह होना चाहिए, लेकिन यहां पे भी सोलह सोलह नहीं आ रहा। चलिए एक तरीका ये हो गया। अब एक तरीका है, मैं आठ प्लस आठ प्लस सोलह कर देता हूं, यानी कि इन दोनों को जोड़ता हूं तो मुझे तीसरी संख्या मिलेगी चौबीस। इन दोनों को जोड़ा तो मुझे तीसरी मिलेगी। अब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो ये मिलनी चाहिए, यानी कि सोलह प्लस चौबीस को जोड़ूंगा मैं तो सोलह और चौबीस कितना हो जाएगा, छह और चार दस का जीरो, कैरी का वन, ये चालीस हो जाएगा। ठीक है, चालीस हो गया। अब इन दोनों को जोड़ूंगा तो ये मिलनी चाहिए, यानी कि चौबीस प्लस चालीस को जोड़ूंगा तो चौसठ मिल रहा है, मिलना चौसठ चाहिए लेकिन बासठ दिया गया। जब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो मुझे चौसठ आना चाहिए, यहां पे क्या आना चाहिए चौसठ, लेकिन चौसठ आना चाहिए यहां पे चौसठ, लेकिन बासठ दिया गया। चलिए कोई बात नहीं। अब मैं इस चालीस को और इस चौसठ को जोड़ता हूं तो क्या मुझे ये मिल रहा है, चलिए चेक करते हैं। चालीस प्लस चौसठ को जोड़ता हूं तो कितना आ रहा है, चार और जीरो का चार, छह और चार दस, एक सौ चार आ रहा है और एक सौ चार ही मेरा दिया गया। लेकिन एक सौ चार कब आ रहा है, जब मैं यहां चौसठ रखने के बाद कर रहा हूं। तो इसका मतलब बासठ मेरा आया था, ये गलत है, चौसठ मेरा आया बिल्कुल सही है। चौसठ में रख के जब लॉजिक को मैं लगा रहा हूं तो आगे वाली संख्या मुझे आसानी से मिल पा रही है एक सौ चार। सही समझ में आ गया ना। तो हमारा चौसठ गलत संख्या पूछ रहा था तो गलत संख्या हमारी यहां पे बासठ है। ठीक है, सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहां पे आपके पास reasoning का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये रहा मिसिंग नंबर। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब जब यहां पे कॉर्नर पे दिया जाता है आपका मिसिंग नंबर, तो या तो आप कॉर्नर की तरफ ऐसे प्रश्न को सॉल्व करोगे या कॉर्नर की तरफ ऐसे, या तो ऐसे कॉर्नर की तरफ या फिर ऐसे कॉर्नर की तरफ सॉल्व करोगे। ठीक है, अब हमारे पास अगर मैं प्रश्न को ऐसे सॉल्व करता हूं तो चार और छह से वो चार और दस से मुझे छह बनाना है। ठीक है, तो मैं इसमें देखिए क्या कर सकता हूं, मेरे दिमाग में तुरंत क्लिक हो गया है कि अगर मैं चार का स्क्वायर कर देता हूं तो सोलह होगा और जो दूसरी संख्या उसको माइनस कर देता हूं दस को, तो छह मिल जाएगा मुझे। देखो अब मैं वही लॉजिक यहां भी लगाऊंगा। पहली संख्या का देखो मैंने स्क्वायर किया तो यहां बारह का स्क्वायर करूंगा, पहली का बारह का स्क्वायर करूंगा तो एक सौ चौवालीस होता है। देखो अब यहां दूसरी संख्या मैंने माइनस की थी, यहां भी दूसरी संख्या माइनस करूंगा, यानी कि छियानवे को माइनस कर देता हूं, तो एक सौ चौवालीस में से अगर मैं छियानवे को माइनस करूंगा तो मुझे अड़तालीस मिल जाएगा। और देखो अड़तालीस ही है यहाँ पे, सही दे रखा है, मतलब सेम लॉजिक यहां लगेगा, यानी कि सोलह का स्क्वायर करूंगा मैं, सोलह का स्क्वायर होता है भाई दो सौ छप्पन, और दूसरी संख्या को इसका मतलब मैं माइनस करूंगा, यानी कि एक सौ बावन को माइनस कर दूंगा तो मुझे ये संख्या मिलेगी। चलो छह में से दो जाएगा तो चार, पांच में से पांच जाएगा जीरो, दो में से एक जाएगा एक, एक सौ चार मिलेगा। और मेरा एक सौ चार बी ऑप्शन में दिया गया, मतलब प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पे एक सौ चार आ जाएगा। ये हमारा आंसर हो गया। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि चार गुने चार बराबर छह, छह गुने छह बराबर छब्बीस, सात गुने सात बराबर उनतालीस हो तो पांच गुने पांच बराबर क्या है? अगर मैं चार गुने चार करता हूं रियल में, चार गुने चार अगर मैं रियल में करता हूं तो सोलह होगा, लेकिन मुझे छह के बराबर दिया गया, तो मुझे छह कैसे मिलेगा? अगर मैं सोलह में से दस को माइनस कर दूं तो मुझे छह मिल जाएगा। दोनों का मल्टीप्लाई किया, दस को मैंने अपनी तरफ से माइनस किया। अब मैं यहां भी दोनों का मल्टीप्लाई करूंगा, छह छह छत्तीस हो जाएगा। यहां मैंने अपनी तरफ से माइनस दस किया था तो यहां पे भी दस करूंगा, छत्तीस में से दस माइनस कर दूंगा छब्बीस मिलेगा, और छब्बीस ही मुझे दिया गया, यानी कि जो लॉजिक यहां लगा वही यहां पे लगा है। और देखो वहां यहां पे भी वही लगेगा, सात गुने सात उनचास, यहां दस माइनस किया, यहां दस माइनस किया, दस यहां पे भी माइनस कर देंगे तो उनतालीस आ जाएगा। तो मुझे उनतालीस ही तो दिया गया है, यानी कि तीनों जगह सेम लॉजिक लगा, वही लॉजिक यहां भी लगेगा। पांच गुने पांच कर दोगे तो पच्चीस हो जाएगा, और सभी जगह दस माइनस कर रहे हैं तो यहां पे भी दस माइनस कर दोगे तो पंद्रह हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। समझ में आ गया सभी को? चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ग्यारह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को सोमवार था तो पंद्रह मार्च दो हज़ार उन्नीस को कौन सा दिन था? देखिए बहुत अच्छा सवाल है। दो हज़ार उन्नीस है, यानी कि जो फरवरी का महीना होगा वो अट्ठाईस दिन का होगा, लीप ईयर नहीं है। अगर दो हज़ार बीस होता तो फरवरी का महीना उनतीस का होता, लेकिन दो हज़ार उन्नीस है तो फरवरी का महीना अट्ठाईस का होगा, अट्ठाईस दिन का होगा। अट्ठाईस दिन में से उसने ग्यारह फरवरी की बात कही है, ग्यारह फरवरी का सोमवार है, यानी कि ग्यारह तारीख की उसने बात कह दी है तो ग्यारह माइनस कर देते हैं। ठीक है, जितने दिन का महीना होता है उस महीने में से जितनी तारीख की उसने बात कर दी उतना माइनस कर दे, तो अट्ठाईस में से ग्यारह माइनस कर दूंगा मैं, सत्रह ही बचेगा। ठीक है, अट्ठाईस में से अगर मैं ग्यारह माइनस कर दूं तो सत्रह बचेगा। कितना बचा भाई? फरवरी के महीने में सत्रह दिन बचे। फरवरी के बाद महीना आएगा मार्च का। मार्च में वो पंद्रह मार्च की बात कह रहा है तो पंद्रह तक जाना है केवल। अब दोनों को जोड़ दो, ये हो जाएगा बत्तीस। हमेशा सात से डिवाइड करना ना भूलें, क्योंकि एक हफ्ते में सात दिन ही होते हैं। सात के बाद जैसे ही आठवां दिन आता है तो रिपीट होने लग जाते हैं, वही दिन हमेशा सात से डिवाइड करते हैं। सात चौक अट्ठाईस, बत्तीस में से अट्ठाईस कट गया तो शेष बचेगा आपका चार। ठीक है, हमको हमेशा इस रिमाइंडर से मतलब होता है, इस शेष से मतलब होता है। तो हमारा पहले कौन सा दिन था? सोमवार का।
सोमवार का दिन था। अब चार शेष बचा है तो इसमें चार जोड़ दो, एक दो तीन चार। सोमवार के बाद मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार। यहां कौन सा दिन हो जाएगा भाई? यहां हो जाएगा आपका शुक्रवार। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है, डी ऑप्शन। ठीक है, तो लाइक तो बनता है भाई, एक लाइक तो कर दीजिए। जो भी क्वेश्चन आपको करवाना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।